Hello friends, this is Chandan, welcome to my channel. आज हम लोग ये जो रिसेंटली एक डेवलपमेंट हुआ है Japan और pakistan के बीच में, हम इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। हम इसके देखेंगे कि इसके पीछे क्या क्या रीज़न हो सकता है, उसके बारे में भी थोड़ा डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम ये भी डिस्कस करेंगे कि साउथ कोरिया और pakistan के बीच में भी एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है, उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। उसके बाद अगेन देखेंगे कि Japan और इंडिया का एक डील साइन हुआ है, हम उसके बारे में भी देखेंगे। और pakistan का जो मस्क्यूटो नेट ने भारत से परचेस करने की मतलब मंजूरी दे दिया है, हम उसके बारे में भी देखेंगे। और बायलैटरल डेप्ट ऑफ pakistan, इसके बारे में भी थोड़ा डिस्कस करेंगे। तो यही तीन चार टॉपिक के ऊपर हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो पहले हम देख लेते हैं ये Japan और pakistan का क्या रिलेशन, मतलब क्या डेवलपमेंट हुआ है। देखिए, Japan और pakistan का जो भी डेवलपमेंट हुआ है वो डेवलपमेंट इसलिए हुआ है क्योंकि यूएसए इंडिया को पनिश करना चाहता है। अब इंडिया को क्यों पनिश करना चाहेगा, पहले हम लोग मैप देख लेते हैं। Japan, और ये एक्चुअली Japan के साथ नहीं, साउथ कोरिया के साथ भी pakistan का एक रिलेशन डेवलप हुआ है। इस रिलेशन डेवलप होने के पीछे रीजन वही है, इंडिया को पनिश करना। ठीक है, तो पहले हम Japan और साउथ कोरिया का थोड़ा मैप देख लेते हैं। देखिए, मैं ये जो आप मैप में देखेंगे ना, ये गूगल मैप है। गूगल मैप से आप जब, या ये तो इंडिया है, इंडिया ओशन से आप जब इधर थोड़ा जाएंगे ना, मतलब ईस्ट की तरफ, तो इधर आप जब आएंगे ये साउथ चाइना सी है। साउथ चाइना सी से ईस्ट चाइना सी, और आपको पता होगा येलो सी और then C of Japan, यही दो है। तो यहाँ पे देखिए, मतलब नॉर्थ कोरिया और ये मान लीजिए कोरिया पेनिनसुला और Japan, इसके पीछे पड़ता है सी ऑफ Japan, और कोरिया और चाइना के बीच में आता है येलो सी। तो Japan यहाँ पे है और साउथ कोरिया यहाँ पे है। ठीक है, अब यूएसए का जो वेसल स्टेट है ना, ये Japan और साउथ कोरिया दो ही है। और आपको पता होगा बोथ साउथ कोरिया और Japan में यूएसए का बेस है। मतलब इनका जो फॉरेन पॉलिसी होता है ना, वो इंडिपेंडेंट पॉलिसी नहीं होता है, वो ऑलमोस्ट यूएसए का ही एक एक्सटेंडेड फॉरेन पॉलिसी रहता है। यूएसए का वेसल स्टेट Japan और साउथ कोरिया है, और सिमिलरली चाइना का जो वेसल स्टेट है वो है नॉर्थ कोरिया। तो इसके वजह से आप देखेंगे नॉर्थ कोरिया जो भी करता है, ऑलमोस्ट चाइना का जो एक्सटेंडेड फॉरेन पॉलिसी है उसको ही एकदम डिपेक्ट करता है। तो इनिशियली हम देख लेते हैं जो Japan ने क्या किया है। देखिए, Japan ने बोल दिया है कि इनका जो एनर्जी सेक्टर है, मतलब एनर्जी सेक्टर मतलब रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर, मतलब रिन्यूएबल सेक्टर सॉरी, रिन्यूएबल सेक्टर मतलब क्या होता है कि सोलर हो गया, विंड हो गया, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे, करेंगे ऐसा बोला है, करेंगे कि नहीं करेंगे वो मेरे को नहीं पता। आज तक आप pakistan में जब जाएंगे ना, pakistan में सही से एक नॉर्मल कोल प्लांट नहीं है। कोल प्लांट वो सीपैक के वजह से बन रहा था, लेकिन उसमें एनर्जी का प्राइस इतना बहुत ज़्यादा है कि वो मतलब वायबल नहीं है। तो इसके वजह से, और आपको पता होगा जो सीपैक है वो पूरा ठप लग गया, मतलब वहाँ पे कोई अभी चाइना इन्वेस्टमेंट कर नहीं पा रहा है। तो देखिए ये सब चीज़ बोलने तो मतलब मीडिया में तो जस्ट छोड़ दिया है, रीज़न वही है, मैं आप जैसे मैंने आपको पहले बोला था कि इंडिया को पनिश करना है। क्यों पनिश करना है? क्योंकि हमने रशिया से ऑयल खरीदा है, या आप मान लीजिए नेचुरल गैस हमने खरीदा है, इवन कोल भी खरीदा है, और बहुत कम पैसों से खरीदा है, और जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारा जो इन्फ्लेशन है ना वो बहुत कंट्रोल में है इंडिया में। उसके बाद और एक डेवलपमेंट हुआ है, जैसे मैंने आपको पहले बोला, ये साउथ कोरिया और pakistan का कुछ डिफेंस डील साइन हुआ है। देखिए डिफेंस डील साइन कुछ नहीं हुआ है, ये एक just memorandum of understanding sign हुआ है, ठीक है। और ये भी जो साइन किया है ना, ये एक्चुअली सिमिलरली यूएसए के कहने पे ही किया हुआ क्या है। ऐसा नहीं है कि मतलब साउथ कोरिया और pakistan का बहुत अच्छा रिलेशन बन गया। देखिए pakistan में मैन्युफैक्चरिंग स्टैब्लिश करना बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग स्टैब्लिश करने के लिए आपका एनवायरनमेंट होना चाहिए। मतलब मान लीजिए आप कोई कभी कंपनी लगा रहे हैं तो कंपनी का एक सिक्योरिटी भी होना चाहिए प्रॉपरली। लेकिन pakistan में आपको पता होगा बलूचिस्तान का इशू है, केपी में इशू है, इवन कराची में भी इशू है। लेकिन तो ये डिफेंस डील इसलिए साइन किया गया है क्योंकि भारत को डिफ्रेम करना है, ठीक है। इसके छोड़ के और कुछ रीजन नहीं है। ये एक गाड़ी का टायर नहीं बना सकता तो ये डिफेंस क्या करेगा, कुछ नहीं होगा ये सब। ये फिर से वो नौटंकी स्टार्ट कर रहा है। और मैं बोल रहा हूँ देखिए इनिशियली तो Japan ने कर दिया था कि ठीक है हम एनर्जी सेक्टर में इन्वेस्ट करेंगे, ये पैसा pakistan में बोला है। अब इससे क्या होगा, सोशल मीडिया में इसको लेके मतलब बहुत सारा गलत सलत चीज़ें स्प्रेड होना स्टार्ट हो गया। वहाँ पे बहुत सारा कोई बोल रहा था कि भारत और जो Japan का रिलेशन है वो क्या सच में नीचे चला गया है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। इसके लिए क्या किया है Japan ने ये सब चीज़ों को तो देखिए Japan को भी पता है उनको यूएसए का जो फॉरेन पॉलिसी है ना उसको ही सपोर्ट करना है, उस क्योंकि उनके पास अभी ऑप्शंस तो है ही नहीं। उनका जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको तो चेंज थोड़ा करने के हर किसी अभी कोशिश तो जारी है, लेकिन वो सक्सेसफुल जब तक नहीं होता है तो Japan को क्या होगा, एक बार वो यूएसए के कहने पे एक बार pakistan के पास जाना पड़ेगा और japan India को लूज नहीं कर सकता, क्योंकि आप एक चीज़ याद रखिए, चाइना मेन थ्रेट है पूरा ये जो साउथ ईस्टर्न रीजन यहाँ पे। तो japan ने इंडिया को क्या दिया है आप देख लीजिए। japan ने इंडिया को ये जो एंटेना होता है ना, ये डिस्ट्रॉय के ऊपर लगा होता है, जहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कुछ, मतलब मान लीजिए आप एयरक्राफ्ट कैरियर को एयरक्राफ्ट को डिटेक्ट कर सकते हैं या मतलब कोई भी चीज़ डिटेक्ट भी कर सकते हैं। बहुत सारा इवन जहाँ पे यूएसए का जब आप ये एंटेना देखेंगे ना, वो बहुत एडवांस होता है, ये थोड़ा जैमिंग का भी काम करता है। इंडिया के पास या japan के पास मुझे ये तो नहीं पता कि उनके पास उतना एडवांस टेक्नोलॉजी का है कि नहीं है, लेकिन japan ने बोला है कि इंडिया को ये चीज़ देगा I think. और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ इसके ऊपर बातचीत करना स्टार्ट किया है नहीं किया है वो मेरे को नहीं पता, लेकिन japan ने बोल दिया है कि ये इंडिया को दे सकता है। और जैसे मैंने आपको पहले बोला, देखिए japan की pakistan उतना इम्पोर्टेंट है नहीं, pakistan इम्पोर्टेंट है नहीं क्योंकि देखिए pakistan चाइना के साथ खड़ा है, तो japan उस तरफ नहीं जाएगा, क्योंकि japan को जो थ्रेट है ना वो थ्रेट है चाइना से थ्रेट है। और आपको पता होगा ये जो नवंबर मंथ, मतलब अभी तो अक्टूबर चल रहा है, नेक्स्ट मंथ ही आपका मलाबार एक्सरसाइज स्टार्ट हो जाएगा। और मलाबार एक्सरसाइज में आपको पता होगा वो यूएसए ऑस्ट्रेलिया फिर से आ जाएगा और जहाँ यहाँ पे एक्सरसाइज करना स्टार्ट कर देगा। तो जैसे मैंने आपको पहले ही बोला और बार बार मैं बोल रहा हूँ, japan pakistan का जो रिलेशन है उसको लेकर उतना इधर उधर सोशल मीडिया में लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये यूएसए का प्रेशर्स की वजह से एक दो बार होगा, लेकिन over a long period of Japan और इंडिया का जो रिलेशन है वो इंटैक्ट रहेगा। और एक दो डेवलपमेंट हुआ है जिसके बारे में मैं आपको बात करना चाहूँगा। देखिए आपको पता होगा pakistan का जो इंटरनल सिक्योरिटी वो अभी थोड़ा गड़बड़ है, क्योंकि बलूचिस्तान पे अटैक कर रहा है, उधर तहरीक तालिबान pakistan टीटीपी भी अटैक कर रहा है, खैबर पख्तूनख्वा वहाँ पे जो पश्तून पीपल है वो भी pakistan से खुश नहीं है। तो इसके बजाय, और आपको पता होगा pakistan में फ्लड भी आ रखा है, ठीक है, और फ्लड का जो पानी है जब ये थोड़ा नीचे चला जाएगा ना तो तब इन लोगों को पता चल जाएगा कि अच्छा क्या सिचुएशन है क्या सिचुएशन नहीं है। तो इसके वजह से pakistan ने क्या किया है कि इनका जो फॉरेन मिनिस्टर है इशाक दर, इन्होंने चाइना से बात करना स्टार्ट कर दिया है। और क्योंकि 27 जो बिलियन का जो डेप्ट है ना, तो उसको किसी तरह रिस्केड्यूल किया जाएगा या इनका जो इंटरेस्ट है वो उसको डेफर किया जा सकता है, ये सब चीज़ होगा। और मैं आपको बोल रहा हूँ, मान लीजिए कोई कंट्री मतलब इतना जो अमाउंट है, मतलब मान लीजिए 30 बिलियन डॉलर इसको रिस्केड्यूल कर रहा है, तो उसके लिए मतलब मान लीजिए रिन्यूएबल सेक्टर में इन्वेस्ट करना ये इम्पॉसिबल है। रिन्यूएबल सेक्टर मान लीजिए, या यहाँ पे कोई भी डिफेंस का कोई भी नया तरीके से आपको प्लांट लगाना है, ये सब चीज़ ऐसे नहीं होता है। और मैं आपको बोल रहा हूँ ये जो न्यूज़ है ना, ये अब पता नहीं चाइना से तो एक बार बोल रहा है कि ये जो 27 बिलियन डॉलर है उसको रिस्केड्यूल करेगा, मतलब उसको शायद डिफर कर देगा पेमेंट। लेकिन ये जो इशाक दर है ना, इशाक दर जब यूएसए में गया है ना, उसको देखिए मतलब ये स्लैंग लैंग्वेज मतलब बहुत बहुत ही गलत तरीके से इनका स्वागत किया गया है। देख लीजिए यहाँ पे
You are liar. You are the Hey, shut up.
इनको liar बोला गया है, इनको चोर बोला गया है, और जिसके कारण ये गुस्सा हो गया।
Don't shout.
और ये देखिए,
I fuck you right here, motherfucker. You don't know me. Don't motherfucker try to be smart ass. I fuck you right here, motherfucker. How much you pay? $50? You motherfucker, you are. You are fuck yourself. Fucking Pakistan.
ये देखिए, ये है pakistan का जो फाइनेंस मिनिस्टर है। और ये जो कल्चर है ना, लोगों को गाली गलौज करना, उनका मम्मी पापा के बारे में जो गलत सलत, ये not only जो pakistan का जो नीचे वाला सेक्टर मतलब सोसाइटी का एकदम नीचे वाला पार्ट में नहीं है, इनका मिनिस्टर बोल लीजिए या प्राइम मिनिस्टर, सब कुछ सब कोई एक ही होता है। और इनका पूरा जो दिमाग है पूरा रेडिकलाइज्ड है, और ये हर जहाँ जहाँ पे जाता है वहाँ पे जाके गाली गलौज करना, ये सब इनको बहुत अच्छे से आता है। उसके बाद और मैं डेवलप के बारे में आपको बोलता हूँ कि जैसे मैंने फिर से मैं आपको बोल रहा हूँ कि ये जो रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में इन्वेस्टमेंट है ये नौटंकी है। सिमिलरली ये जो कोरिया का साथ जो डील हुआ है ना डिफेंस का, ये भी नौटंकी है। ये नौटंकी क्यों है ये देख लीजिए। अब मान लीजिए कोई कंट्री एक सिंपल मॉस्किटो नेट बना नहीं सकता ना, उसके लिए देखिए इंडिया से ऑलमोस्ट 6 मिलियन मॉस्किटो नेट होता है वो ऑलमोस्ट 60 लाख के आसपास, 60 लाख। आप एक मान लीजिए एक कंट्री सिंपल मॉस्किटो नेट नहीं बना सकता, वो यहाँ पे आके रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में इन्वेस्ट करेगा और वो यहाँ पे जो डिफेंस में जो कॉम्प्लेक्स इंजन है, मशीन है, ये सब बनाएगा, कभी नहीं हो सकता। ये सब झूठ है और ये लोगों को सिंपल वो चूरन के लिए बेचना है और कुछ नहीं है। फ्रेंड्स, आपसे विदा लेने का समय आ गया है। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक सेफ रहिए, अपने परिवार का ध्यान रखिएगा। And thank you guys for watching my video.